मेरे चैनल पर एक बार फिर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत है। ये वीडियो मैं आपके लिए Thick Web Switch का लेके आया हूँ। इसमें Thick Web Switch के बारे में, उसमें स्लीपरों पे लगने वाली फिटिंग और कंपैरिजन ऑर्डिनरी कर्व स्विच और Thick Web Switch का बताया है। साथ ही साथ SSD को बांधने का एक आसान तरीका और Check rail बांधने के आसान तरीके को दिखाया है। ये वीडियो मेरा एग्जाम के साथ साथ फील्ड स्टाफ के लिए बहुत ही उपयोगी है, क्योंकि वर्तमान समय में बढ़ती ट्रैफिक डेंसिटी के कारण Thick Web Switch लग रहे हैं। मेरा वीडियो अंत तक देखें। Thick Web Switch शॉर्ट में इसको Tws कहते हैं। ड्राइंग नंबर है T six one double five. इस वीडियो की इस स्लाइड में मैं आपको Thick Web Switch की आवश्यकता और ड्राइंग बनाकर उसकी स्पेसिंग, उसके एसआरजे से एटीएस की दूरी और टेबल में स्लीपरों पर लगने वाली विभिन्न प्रकार की फिटिंग के बारे में डिटेल में बता रहा हूँ और कुछ मुख्य जानकारियाँ Tws की इस स्लाइड में दी हैं। Thick Web Switch शॉर्ट में Tws है। इस प्रकार के स्विच के वेब की मोटाई अधिक होने के कारण इन्हें Thick Web Switch या Tws कहते हैं। Thick Web Switch की आवश्यकता नंबर वन, वर्तमान समय में बढ़ती हुई ट्रैफिक डेंसिटी, गाड़ियों की गति और एक्सेल लोड में बढ़ोतरी होने के कारण Tws की आवश्यकता है। नंबर दो, सुरक्षा की दृष्टि से सामान्य ओवरराइडिंग कर्व स्विच की तुलना में अधिक सुरक्षित है। नंबर तीन, Tws की सर्विस लाइफ सामान्य कर्व स्विच से तीन गुना अधिक होती है। नंबर चार, Tws का मेंटेनेंस भी सामान्य कर्व स्विच की तुलना में कम करना पड़ता है। Rough sketch of TWS. TWS switch का एक स्केच बनाकर हम आपको डिटेल समझा रहे हैं। सबसे पहले देखिए, ये एसआरजे है और ये एटीएस है। एसआरजे से एटीएस की दूरी 1144 mm है। पीएससी स्लीपर का गेज 1673 mm है और ये स्टॉक रेल है, ये थ्रो 160 mm है, ये टंग रेल है, ये एटीएस है। स्लीपर की स्पेसिंग एसआरजे से पहले स्लीपर की 150, एक से दो के बीच में 457, दो तीन में 505 और तीन चार में 745, जबकि ऑर्डिनरी कर्व स्विच में ये स्पेसिंग 680 या 700 होती है।
फोर से फाइव में 492 और उसके बाद स्लीपर नंबर 20 तक दोनों तरफ ये जो स्पेसिंग है 550 की होती है। स्लीपर नंबर 2021 में टर्न आउट साइड में 526 और उसके बाद 64 स्लीपर तक 549 mm की होती है, जबकि मेन लाइन की पूरी स्पेसिंग 550 की होती है। अब आप ये देखिए, स्विच लेंथ 10125 mm की होती है। ये हील ब्लॉक है जिसका ड्राइंग नंबर है T two seven seven five left side में रहता है और इसके 1200 mm बाद distance block T two seven six two है। फिर डिस्टेंस ब्लॉक 4359 की दूरी टी टू सेवन सिक्स टू से one seven zero five M M होती है और distance block T four three five nine से फोर थ्री सिक्स ज़ीरो की दूरी फाइव फिफ्टी होती है। ये फिश प्लेट है, इसकी रेडियस 441.360 मीटर होती है। स्लीपर नंबर 13 14 के बीच में हम SSD को लगाते हैं। इसमें कोई भी विलियम स्ट्रेचर का उपयोग नहीं करते हैं। साथ ही साथ इस स्विच में ईआरसी लगाई जाती है स्टॉक रेल के साथ, इसलिए स्टॉक रेल में किसी भी प्रकार के होल नहीं होते हैं। ये राइट साइड के ब्लॉक हैं जिसका drawing number T two seven seven four है। फिर उसका दूसरा distance block T two seven six one है। तीसरा distance block four three five nine और T four three six zero का है। ये स्लीपर के ड्राइंग नंबर इसमें दिए हुए हैं। ये चित्र बहुत ही आपके लिए उपयोगी रहेगा लेइंग करते समय। टी डब्ल्यू एस स्लीपरों की फिटिंग वन से ट्वेंटी के बीच की हम आपको दिखा रहे हैं। एक टेबल बनाई है, ये देखिए, पहला कॉलम है स्लीपर नंबर, स्लीपर की ड्राइंग नंबर, स्लीपर की लंबाई मिलीमीटर में, स्लाइड चेयर या गेज टाई के स्लीपर पर बैठाते हैं।
G R S P rubber pad, इसमें तीन प्रकार के दिखाए हैं, T four six one zero, T four six one four और ये जो है T eight two nine seven, T three nine zero seven, ये मोटर के नीचे स्लीपर नंबर तीन और चार में लगाते हैं। Plate screw T three nine one two, G F N liner T three seven zero six, E R C T three seven zero one, single coil spring washer T one zero seven seven three, wedge T six three zero five, T six three zero five A, leaf spring T six three one zero. अब यहाँ पर आते हैं स्लीपर नंबर वन, इसका ड्राइंग है T four five one two, sleeper की लंबाई है टू सेवन फाइव ज़ीरो, ये ए टी एस के और एस आर जे के बीच के होते हैं। अब इसी प्रकार से ये सभी स्लीपर को आप देख लीजिएगा, मैं आपको आराम से ये दिखा रहा हूँ। इसमें लगने वाली ये फिटिंग है। Slide chair T six one double six, दो नंबर स्लीपर में लगती हैं दोनों तरफ, और ये स्लीपर नंबर चार से लेके स्लीपर नंबर बीस तक एक सी लगती हैं। चूंकि Thick Web Switch में स्टॉक रेल में होल नहीं होते हैं, इसलिए इसमें बाहर की तरफ ईआरसी और लाइनर लगाए जाते हैं। ये टोटल फिटिंग वन टू ट्वेंटी कितनी लगती है उसका हमने दिखाया है। और ये स्लाइड चेयर जो हम बता रहे हैं T six one double six की स्लीपर नंबर चार से ट्वेंटी में दोनों तरफ लगती है। इसको आप फिर से देखिएगा और इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ये आपके लिए बहुत ही उपयोगी है। Tws स्लीपरों की फिटिंग स्लीपर नंबर 21 से 27 स्लीपर में जो लगती है वो हम आपको डिटेल में दिखा रहे हैं। सबसे पहले पहला कॉलम स्लीपर नंबर, स्लीपर की ड्राइंग नंबर, दूसरा कॉलम स्लीपर की लंबाई मिलीमीटर में, स्पेशल बियरिंग प्लेट राइट का ड्राइंग नंबर और लेफ्ट का drawing number, plate screw T three nine one two, G F N liner T three seven zero six, E R C T three seven zero one, single coil spring washer one zero seven seven three, G R S P ये विभिन्न ड्राइंग के हैं, T six three double one, six three one two, six three one three, four seven double two, four six double one, four six one two, four six one three और फोर सिक्स वन फोर।
अब सबसे पहले स्लीपर नंबर 21 का डिटेल, इसकी ड्राइंग नंबर है T four five three two, length है टू एट टू जीरो और इसमें दोनों तरफ special bearing plate T six one six seven की लगती है और ये इसमें लगने वाली फिटिंग है। स्लीपर नंबर 22 इसका ड्राइंग नंबर है T four five double three, इसकी लेंथ है टू एट थ्री जीरो। इसमें राइट साइड में प्लेट लगती है special T six one six eight और लेफ्ट में T six one seven four. Fitting आप इसकी देख लीजिए। इसी प्रकार से स्लीपर नंबर 23 का ड्राइंग नंबर है T four five three four, length है टू एट फाइव जीरो और इसमें special bearing plate right side में सिक्स वन सिक्स नाइन, लेफ्ट में six one seven five. Sleeper number twenty four, इसकी लेंथ है टू एट सेवन जीरो, ड्राइंग है T four five three five, इसमें बियरिंग प्लेट राइट में लगती है T six one seven zero, left में लगती है T six one seven six. Sleeper number twenty five, इसका ड्राइंग नंबर है T four five three six, length है two eight nine zero, special bearing plate T six one seven one लगती है और लेफ्ट में T six one double seven. Sleeper number twenty six, drawing number है T four five three seven, length है टू नाइन जीरो जीरो, राइट में लगने वाली special bearing plate T six one seven two और लेफ्ट में T six one seven eight. Sleeper number twenty seven, drawing number है T four five three eight, length है two nine two zero M M, plate लगेगी राइट में सिक्स वन सेवन थ्री और लेफ्ट में सिक्स वन सेवन नाइन। अब ये इसकी डिटेल की आप फिटिंग देख लीजिए और इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ये आपके लिए बहुत ही लाभकारी है। वर्तमान समय में बढ़ती हुई ट्रैफिक डेंसिटी और गाड़ियों की गति का बढ़ना तथा एक्सेल लोड बढ़ने के कारण ऑर्डिनरी कर्व स्विच के स्थान पर thick web switch drawing number T six one double five one in twelve sixty K G को डाला जा रहा है। इसमें टंगरेल का वेब फोर्टी फोर एम एम, ये रेल जेड वन डैश सिक्सटी होती है और इसकी स्विच लेंथ 10125 के लिए बहुत ही उपयोगी है। इसकी सर्विस लाइफ 52 केजी की 500 जीएमटी और 60 केजी की 800 जीएमटी होती है। इसकी थ्रो या ओपनिंग 160 प्लस माइनस थ्री एम एम होती है।
ये टंगरेल का वेब है जो 44 mm होता है, इसी कारण इस स्विच को हम Thick Web Switch कहते हैं। ये स्लीपर नंबर तीन के ऊपर गेज टाइप प्लेट लगी हुई है, जिसका drawing number T six one five six one, T six one five six two होता है और ये slide chair T six one double six A होती है। स्लीपर नंबर तीन और चार के बीच में स्पेसिंग सेवन फोर्टी फाइव एम एम की होती है और ये स्पेसिंग दोनों तरफ एक सी होती है। ये टंगरेल टंगरेल की ऊंचाई 38 mm होती है और इस स्लाइड चेयर के बॉक्स पर बैठती है। और ये स्लाइड चेयर का एक पार्ट है। बाहर की तरफ ईआरसी और लाइनर के द्वारा स्टॉक रेल को बांधा जाता है। ये slide chair T six one double six drawing की होती है और ये दोनों तरफ स्लीपर में लगाई जाती है। ये इसमें we spring है, जिसको लीफ स्प्रिंग कहते हैं, जिसका ड्राइंग नंबर है T six three one zero और ये स्टॉक रेल को दबाकर रखता है। ये वेज है, इसको हम इस तरह से लगाते हैं, ये स्प्रिंग को दबाकर रखता है और इसका ड्राइंग नंबर है T six three zero five. ये वेज स्प्रिंग को दबाकर रखता है। अब ये दोनों तरफ एक सी स्लाइड चेयर लगती है और ये अंदर की तरफ आप देखेंगे तो स्टॉक रेल को किस तरीके से इसने पकड़ के रखा हुआ है। ये स्लीपर नंबर चार से स्लीपर नंबर बीस तक एक सी स्लाइड चेयर लगाई जाती हैं। स्लाइड चेयर के नीचे G R S P rubber pad T four six one four drawing का लगाते हैं। ये Thick Web Switch में लगने वाली SSD है, spring setting device. Thick base switch में विलियम स्ट्रेचर नहीं लगाए जाते हैं। ये SSD के बारे में दिखा रहा हूँ। ये one in twelve PSC turnout में स्लीपर नंबर थर्टीन पर tie plate six two seven five one, six two seven five two पर बैठालते हैं। इसमें दो आर्म्स होती हैं जो टंगरेल के फ्लैंज में बने 28 mm डायामीटर के होल में बैठाकर कसते हैं। ये टंगरेल को चलाने का कार्य करती हैं। टंगरेल को सेंटर में करने पर दोनों तरफ का गैप 60 प्लस माइनस टू एम एम होता है। स्लीपर नंबर 20 में दोनों तरफ slide chair T six one double six की लगती है। ये स्लीपर 4 से 20 के बीच में लगती है। स्लीपर नंबर 21 में आर एच और एल एच दोनों तरफ टी six one six seven की प्लेट लगती है। आर एच की तरफ़ स्लीपर नंबर ट्वेंटी टू में six one six eight, twenty three में six one six nine, twenty four में six one seven zero, twenty five में six one seven one, twenty six में सिक्स वन सेवन टू और ट्वेंटी सेवन में सिक्स वन सेवन थ्री की स्पेशल बियरिंग प्लेट लगती है। लेफ़्ट साइड में स्लीपर नंबर ट्वेंटी वन में सिक्स वन सिक्स सेवन की, ट्वेंटी टू में सिक्स वन सेवन फोर की, ट्वेंटी थ्री में सिक्स वन सेवन फाइव की, ट्वेंटी फोर में सिक्स वन सेवन सिक्स की, ट्वेंटी फाइव में सिक्स वन डबल सेवन की, ट्वेंटी सिक्स में सिक्स वन सेवन एट की और ट्वेंटी सेवन में सिक्स वन सेवन नाइन की स्पेशल बियरिंग प्लेट लगती है। Heel block L S side में टू सेवन सेवन फाइव ड्राइंग का लगाते हैं और आर एस साइड में two seven seven four drawing का लगाते हैं। पहला distance block R S side में टू सेवन सिक्स वन का होता है जो फिट होके आता है। उसके बाद आर एस साइड में T four three five nine का distance block, T four three six zero का डिस्टेंस ब्लॉक लगाते हैं। ये डिस्टेंस ब्लॉक टू सेवन सिक्स one से T four three five nine की दूरी वन सेवन जीरो फाइव सत्रह सौ पाँच एम एम होती है और T four three five nine से T four three six zero की दूरी फाइव फिफ्टी पाँच सौ पचास एम एम रखी जाती है। एल एस साइड में पहला distance block T two seven six two का फिट होके आता है और उसके बाद का distance block T four three five nine को टी टू सेवन सिक्स टू से वन सेवन जीरो फाइव सत्रह सौ पाँच एम एम पे और T four three five nine को T four three six zero से फाइव फिफ्टी दूरी पर लगाते हैं। ये देखिए लेफ्ट साइड में टंगरेल की लंबाई 12,480 mm दिखाई गई है और स्टॉक रेल की लंबाई 13,000 mm दिखाई गई है, जो ऑर्डिनरी स्विच से 124 mm अधिक होती है। अब इसको हम राइट साइड में भी दिखा रहे हैं। ये देखिए लीड रेल के सिधाई क्लोजर की लंबाई 21928 mm होती है, जो नॉर्मल से 124 mm कम होती है। ये देखिए टर्नआउट में कर्व साइड के लीड रेल क्लोजर की लंबाई 21976 mm होती है, जो ऑर्डिनरी कर्व स्विच से 124 mm कम होती है और ये लीड कर्व की रेडियस 441.360 मीटर दिखाई गई है। T W S thick web switch की मुख्य जानकारियाँ वन इन ट्वेल्व सिक्सटी के जी के बारे में हम बता रहे हैं। Number one, switch angle zero degree twenty minute zero second. Number दो है heel divergence one seventy five M M. Number three है स्विच की throw throw at toe one sixty M M, gauge है one six seven three M M.
टंग रेल की लंबाई, length of tongue rail one two four eight zero, बारह चार सौ अस्सी एम एम। सिक्स है radius radius of lead curve four four one point three six zero. Number seven है स्विच की लंबाई one zero one two five M M. Junction of head J O H five eight three seven M M. Number नौ है टंग रेल का web forty four M M, tongue rail की rail Z U one sixty. इसको जो है आप एक स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ये आपके लिए बहुत ही लाभकारी है। Thick Web Switch की इस स्लाइड में मैं आपको ओवरराइडिंग कर्व स्विच और Thick Web Switch की तुलना के बारे में, टर्नआउट की ड्राइंग के बारे में और SSD को बांधने का तरीका तथा टर्नआउट की Check rail बांधने के लिए होलों की दूरी कमलेटिव करके बताई है, जो फील्ड में आपके लिए बहुत ही लाभकारी होगी। Thick Web Switch सामान ओवर राइडिंग कर्व स्विच और Thick Web Switch में तुलना, Comparison between overriding curve switch and thick web 60 KG. ये एक टेबल से हम आपको बता रहे हैं, वन इन ट्वेल्व का टर्नआउट है। Serial number item 60 KG overriding curve switch, 60 KG thick web switch. Number one web मोटाई 16.5 mm, 44 mm। नंबर दो स्विच का throw 115 plus minus three M M, one six zero plus minus three M M. Number three है slide chair. Slide chair plate को स्टॉक रेल से बोल्टों द्वारा बांधते हैं, स्लीपर बदगुनिया ना हो। इसमें एलिवेटेड स्लाइड चेयर प्लेट का उपयोग करते हैं और स्टॉक रेल को ईआरसी और लाइनर से बांधते हैं। नंबर चार है स्ट्रेचर बार। इसमें स्ट्रेचर बार लगते हैं टंग रेल चलाने के लिए, इसमें स्ट्रेचर बार नहीं लगते हैं। नंबर पाँच है स्प्रिंग सेटिंग डिवाइस SSD, इसमें नहीं लगती है, इसमें उपयोग होती है तेरहवें स्लीपर पर। नंबर छः है service line 300 GMT, 800 GMT। Number seven है टंग रेल की लंबाई ऑर्डिनरी स्विच में 12356 mm होती है, जबकि थिक वेब में 12480 mm होती है। Eight number J O H A T S से 5836, 5837 mm। नंबर नौ लीड के रेल क्लोजर सीधाई में 22052 mm का होता है और गोलाई में 22100 mm का होता है। सीधाई के 21928 mm, गोलाई में 21976 mm का होता है। नंबर 10 स्विच की हाउसिंग चार से छह स्लीपर की हाउसिंग होती है, इसमें SSD के कारण जीओस तक हाउसिंग होती है। नंबर 11 है गेज टाई प्लेट, तीन नंबर स्लीपर पर बोल्ट से बांधते हैं, दो जगह इंसुलेशन होता है।
तीन नंबर स्लीपर पर गेज टाई प्लेट ईआरसी से बांधते हैं, एक स्थान पर इंसुलेशन होता है। नंबर बारह है स्विच की रेल। टंग रेल और एसआर रेल 60 के जी यूआईसी की होती है। टंग rail Z U one sixty S R stock rail 60 K G UIC की होती है। नंबर तेरह है टर्नआउट पर स्पीड 30 के एम होती है और थिक वेब में 50 के एम होती है। टर्नआउट का ड्राइंग नंबर इसको टेबल के माध्यम से हम आपको दिखा रहे हैं। Number one serial number, description, assembly का ड्राइंग नंबर, स्विच का ड्राइंग नंबर, स्विच की लंबाई मिलीमीटर में, टंगरेल की लंबाई मिलीमीटर में, क्रॉसिंग का ड्राइंग नंबर। नंबर वन है one in twelve turnout PSC, Z U one sixty switch length है one zero one two five M M, thick web switch with C M S, B G one six seven three इसमें गेज है। असेंबली का ड्राइंग नंबर है T six one five four, switch का ड्राइंग नंबर है T six one double five, switch length one zero one two five M M और टंग रेल की लंबाई one two four eight zero M M है। क्रॉसिंग का drawing number T four two two zero है। नंबर दो, one in eight and half P S C turn out, Z U one sixty switch length है six four zero zero M M, thick web switch with curve C M S, B G one six seven three M M gauge है। असेंबली का drawing T six two seven nine, switch का drawing T six two eight zero, switch की लंबाई six four zero zero M M और टंगरेल की लंबाई seven six two zero M M. Crossing का ड्राइंग नंबर है T four nine six one. Number three है one in sixteen turnout P S C Z U one sixty, switch length one one two zero zero M M, thick web with C M S B G one six seven three का गेज है और असेंबली का drawing T seven zero seven five, switch का drawing number T seven zero seven six, switch की लंबाई one one two zero zero M M, tongue rail की लंबाई one two nine three five M M और क्रॉसिंग का ड्राइंग है टी फाइव सिक्स वन थ्री। इसको आप अपने एहतियात के लिए रख लीजिएगा। Spring setting device SSD short में कहते हैं। एसएसडी को बांधने का तरीका नंबर वन, एसएसडी को स्लीपर नंबर तेरह पर insulated tie plate T six two seven five one and T six two seven five two के साथ बांधते हैं। नंबर दो, टंगरेल के फ्लैंज में 28 एम एम डायामीटर का होल जे ओ एच five eight three seven पर होता है।
नंबर तीन, ये सुनिश्चित करें कि स्लीपर नंबर तेरह की सेंटर लाइन फ्लैंज होल से 232 mm पर होगी। नंबर चार है SSD की बड़ी कनेक्टिंग रॉड आर्म्स को गोलाई वाली टंगरेल से बांधते हैं। नंबर पाँच, ये सुनिश्चित करें कि जीओएच पर flange way clearance non gauge side NGS tongue rail की और gauge side GS stock rail के बीच 60 प्लस माइनस टू एम होना चाहिए। नंबर छः है, स्टॉक रेल से स्टॉक रेल की दूरी 1745 mm होना चाहिए। नंबर सेवन है, SSD की सही हाउसिंग के लिए SSD की दोनों आर्म्स और हिंजेस एक लाइन में होना चाहिए। नंबर आठ है, टंग रेल और स्टॉक रेल का क्लियरेंस जीओएच पर निम्न होना चाहिए। का टंग रेल खुली अवस्था में 60 प्लस माइनस थ्री एम एम खा बंद अवस्था में 0 से 10 एम एम होना चाहिए। इस स्लाइड में मैंने आपको SSD को खुली अवस्था में दिखाया है और उसके विभिन्न पार्टों को ए बी सी डी के द्वारा दिखाया जा रहा है। इस स्लाइड में SSD के विभिन्न पार्टों ए बी सी डी को कि इनके नाम क्या हैं, ये डिटेल में बताया जा रहा है। इस स्लाइड में हम आपको Thick Web Switch में SSD बांधने का सही और आसान तरीका कुछ पॉइंट के रूप में बता रहे हैं। टर्नआउट की Check rail बांधने के लिए होलों की सही दूरी को हम एक चित्र के माध्यम से आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए चित्र में एसआरजे है, एटीएस है, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा होल है। पहला होल दूसरे होल से बन के आता है 1500 पे, सेकंड से थर्ड 875 पे और थर्ड से फोर्थ 1500 पे होता है। अब इसको हमने कम्युलेटिव मेथड से दिखा रहे हैं ताकि आपको फील्ड में आसानी हो जाए। ये होल नंबर है, मेन लाइन है, टर्नआउट है। फर्स्ट होल होता है एसआरजे से 35358.5 mm, टर्नआउट साइड में 35290 mm, सेकंड होल 36858 mm पे और टर्नआउट में 36790 mm पे, third hole 37733.5 main line का और टर्नआउट पे 37665 mm, फोर्थ होल होता है मेन लाइन का 39233.5 mm पे और टर्नआउट का 39165 पे होता है। इसको आप करेंगे तो फील्ड में आपको बहुत ही फायदा होगा और जल्दी Check rail बन जाएगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगले वीडियो का इंतजार करें। अब इसका जो है आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ये आपके लिए बहुत ही लाभकारी। मेरे वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अच्छा लगे तो कमेंट्स करें। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अगले वीडियो का इंतजार करें। धन्यवाद।